Hello students, this is Meenakshi and how are you all and welcome to my new video और आज हम इस वीडियो में करते हैं क्लास 10th की exercise 3.3 के question number 1 का 6th part क्या है कि हमें इसमें 2 equation दीवी हैं और हमें इन 2 equation को substitution method से solve करना है तो substitution method का आपको पता ही है कि हम किसी भी एक variable की क्या निकालते हैं दूसरी variable की test में value निकालके उसको किसी दूसरी equation में substitute कर देते हैं तो यहाँ पर यह हमारा क्या है 5y होगा है यह x गलते हैं पर क्या है 5y तो क्या है हमारा 3x upon 2 minus 5y upon 3 is equal to minus 2 और x by 3 plus y by 2 is equal to 13 by 6 तो पहले आप इसको थोड़ी simple form में कर लो ओकी इन calcium ले लो यहाँ पर देखो इस calcium कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा और जब आप इसको इससे divide करोगे तो 2 3 जा 6 3 आएगा तो 3 का इसमें हम multiply कर देते हैं उपर 3 3 जा 9 9x minus एसी इसमें हम से इसको divide करते हैं हम तो कितना आता है 3 2 जा 6 2 आता है फिर जोई 2 आएगा उसको हम उपर multiply कर देते हैं तो कितना आता है तो 5 जा 10y 10y is equal to minus 2 अब आप इसमें हम पर कर लो cross multiply जब आप cross multiply करोगे तो क्या हो जाएगा 9x minus 10y is equal to 6 2 जा 12 और minus का 12 हो जाएगा यह आपकी equation number यहाँ पर 1 बन जाती है अब इदर से equation number 2 बना लो इसका आप LCM ले लो यहाँ पर 6 फिर वही करो 3 2 जा 6 2 आ जाएगा और is equal to 13 upon 6 और यहाँ पर देखो यहाँ पर यह 6 से 6 cancel हो जाएगा वैसे भी आप इसको cross multiply करोगे तो यह क्या हो जाएगा cancel हो जाते है ठीक है तो ऐसे आप direct भी cancel कर सकते हो ओकी लेकिन यह दोनों की उसमें होना चाहिए ठीक है तब होते है cancel यह जो पूरा इधर नंबर है LHS में और RHS में अगर दोनों में denominator सेम आ रहा है तो यह cancel हो जाते है यह से अब कितना बचा है यहाँ पर 2X plus 3Y is equal to 30 आपकी यह बन गई हाँ पर equation number 2 अब हम कर लेते हैं from equation 2 equation 2 से हम कर लेते हैं equation 2 से हम क्या करते हैं हम इस पर यहाँ से x की value निकाल लेते हैं तो मैं directly निकाल देती हूँ from equation 2 क्या हो जाएगा X is equal to कितना हो जाएगा 3Y इधर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा 13 minus 3Y और 13 minus 3Y उसके बाद जो यह 2 है यह इसके division में आ जाएगा तो upon 2 तो एसी इस गल्दों क्या हो जाएगा 13 minus 3Y और upon 2 यह हमारे हो गई हाँ पर x की value अब आप इसको substitute कर दो substituting value of x in equation 1 equation 1 में इसको substitute कर दो यह हमारे equation 1 थी पहले सको लिख लेते हैं 9x minus 10y is equal to minus 12 x के place पे आपको यह पूरी value रखनी है तो 9 into क्या है 13 bracket लगा दो 13 minus 3Y upon 2 ओके यह हमारे हाँ पर complete होगे इतना अब आपका आगी के बचा माइनस 10y minus 10y is equal to 12 अब आप इसमें इसका LCM 2 हो जाएगा 2 बंजर 2 तो यहाँ पर आपका हो जाएगा 19 into 13 minus 3Y और minus यहाँ पर 2 आएगा ओके और 2 तेंजर 20 20y is equal to 12 हो जाएगा अब आप इसमें 9 के अंदर multiply कर लो तो कितना हो जाएगा 39 के अंदर कितना होता है 117 minus 9th रिजर 27 y minus 20y upon 2 is equal to 12 अब देखो यहाँ पर यह जो yy वाले हैं यह क्या हो जाएगे प्लस हो जाएगे तो कितना हो जाएगा आपका 117 minus 47y minus 47y और is equal to is equal to क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर यह हो जाएगा आपका 12 अच्छे यहाँ पर minus का 12 था minus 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 और यहाँ पर भी minus ठीक है अब आप इसका कर लो cross multiply cross multiply में क्या करेंगे 117 minus 47 y is equal to minus 12 into 2 कितना हो जाएगा minus 24 multiply हो जाएगा अब minus 47 y is equal to minus 24 और इधर जाके transpose होके minus का ही 117 हो जाएगा तो minus 47 y upon यह कितना होता है यह हो जाएगा यहाँ पे 7 and 4 1 2 3 और 1 4 और 1 minus का यहाँ पे यह दोनों sign कर दो cancel और y is equal to कर दो 141 और यह इधर division में चला जाता है आपको पता है और यह से कितने बाद cancel हो जाएगा यह 4 312 मेरी खाल से 3 टाइम जाएगा 47 और 141 तो 4 312, 37 जा 21 3412 और 14 तो 3 टाइम जाएगा तो यह आगे आगे यहाँ पे 3 तो इसका मदलब आपकी y के value कितने आगई? 3 आगई अब आप यहाँ पर x की value निकाल लो अब यहाँ पे लिख लो putting y is equal to 3 in equation 2 equation 2 में हम रिख लेते हैं, equation 2 थोड़ी से easy है, okay equation 2, अब देखो equation 2 हमारी क्या थी? यह थी क्या थी? 2 x plus 3 y is equal to 13 यह थी, ठीक है? आप डिरेक्ट भी value put कर सकते हो, 2 x लिखने की जुरुद बनी है equation को 3 into 3 is equal to 13 2 x is equal to 3 3 जा 9 is equal to 13 और 2 x is equal to कितना हो जाएगा? 13 plus 9 कितना हो जाएगा? sorry, 13 minus 9 इधर जाके minus का हो जाएगा? 9 13 minus 9 हो गया तो इधर में लिख कर देते हूँ तो 2 x is equal to कितना हो जाएगा आपका? 13 में से 9 गया? 4 होगा आपका, okay तो x is equal to आपका यहाँ पे हो जाएगा आप 4 upon 2 2 को जा 4, 2 तो यहाँ पे हो जाएगा x is equal to 2 ओके? तो यहाँ पे आपकी आगई x की value 2 और y की value आप गई आपके यहाँ पे 3 और question आपका होगे complete, okay अगर एक question में अगर आपको कुछ भी doubt हो तो आप मेरे comment box में जहूर लिखना मैं आपको दुबार से समझाने की पोड़ी पोड़ी कोशिस करूँगी या जिस भी आपको step में कुछ भी problem हो तो आप उसको जहूर लिखना, okay friends bye bye, thank you